लव जिहाद कानून आने के बाद ऐसे ही लगाता लोगों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है लेकिन जमीनी अकीकत इससे जुदा है मजब के नाम पर दोके की कहानी आपको बताएंगे कि कैसे गॉंडा में एक अपरन कांड का लव जिहाद कनेक्शन सामने आया है इस रपोर्ट में देखिए। मुंबई में रच्वाई जबरन शादी 14 जून को परिजनों ने कराई थी गुमशुदगी की रिपोर्ट विरोध करने पर यूवक ने साथियों के साथ मिलकर किया गैंग्रे इश्क के नाम पर मजबी फरेग की कहानिया हर रोज सामने आ रही है और सामने आ रही है मोहबबत के नाम पर फरेग की कहानिया अब गॉंड़ा से सामने आया है ऐसा ही एक संसनी खेच मामला गॉंड़ा के परस्पूर ठाना छेत्र में एक मुस्लिम यूवक ने पहले तो लड़की को अपने प्रेम जाल में फसाया उसके बाद वह लड़की को बेहोश करके गॉंड़ा से मुंबई ले गया जहां जबदस्ती उसका धन परिवर्तन करवाया मामला तब सामने आया जब पीरित लड़की किसी तरह आरोपियों के चंगुल से निकल कर मुंबई से गॉंड़ा आया मैं शाम को साच के लिए खेट को गई तो वहां मुझे बादू ने कुछ सुगा कर भोश कर दिया मुझे घोश आया तो मैं मुंबई में थी वह एक कुम्रे में बन की मुझे अप् δस्ति हाफु जी को भुलाकर निकाह कर आयाया गया अन्होंने मुझे जब दस्ति मेरे साथ गलत काम किया और फिर गलत काम करने के बाद जब मेरे खालों को इस बात का मालूम चला तो मतलब जावेद मुझे खुद लाकर करनेल गन स्टेशन पर छोड़ दिया मुझे इंसाफ चाहिए ताकि आगे मेरी जैसी और लड़किया हैं इन लोगों के साथ असर ना हो लड़की के परिजनों ने बताया कि 14 जून को ही उन्होंने गुमशुदगी की सूचना पुलिस को दे दी थी लड़की के मिलने के बाद जब घटना की जानकारी परिजनों को हुई तो नियाय के लिए फीरित परिवार ने पुलिस से गुखार लगाई हमेश्व की तरह पुलिस की हीला हवाली से ठकहार कर पीरिता के परिवार ने एसपी और डियाईजी से नियाय की गुखार लगाई तब जाकर रिपोर्ट दरज हुई परस्तो जनपन गोडा अंतरगत एक ब्यक्ति द्वारा उसकी पुत्री के साथ बाला फुशला करके भगाले जाने एम उसके साथ दुस्तकर्म करने तथा धर्म परिवर्तन करने समन्धी तहरीर दिया गया है तहरीर के अधार पर भारती तर्ण बिर्हान अंसुची जात जनजाती जिसंस्तार निवारान अधिनियम एम उत्तरप देश बीद बिरुद धर्म परिवर्तन पर्तिसेत अधिनियम की तहत सुसंगत धरावों में चार नामजद के बिरुद अभ्योग पंजित्तित कर तक बिरुद आजए झाल बिरुद पार नामजद.